नमस्कार दोस्तों, अभी अभी दो मिनट पहले की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है। मस्जिदों के लाउड स्पीकर पर लगी रोक, सरकार का बड़ा और बोल्ड फैसला। इस फैसले से दोस्तों हड़कंप मच गया है, वह नई बहस छिड़ गई है। वहीं दोस्तों इस फैसले से जो मुसलमान भाई हैं वो भी नाराज़ दिख रहे हैं। बताते चले दोस्तों, रमज़ान का महीना आ रहा है और रमज़ान के महीने से ऐन वक्त पहले दोस्तों सरकार का ये बड़ा फैसला है। ये फैसला है दोस्तों सऊदी अरब का, और सऊदी अरब के मस्जिदों में लाउड स्पीकर पर रोक लगा दी गई है। बताते चले दोस्तों, सऊदी अरब में रमज़ान से पहले सख्त नए नियमों के ऐलान से पूरी दुनिया में नई बहस छिड़ गई है। खासतौर पर तमाम इस्लामिक मुल्कों के जो मुसलमान हैं वो नाराज़ हो गए हैं, इसे इस्लाम के खिलाफ बता रहे हैं। दरअसल सऊदी के इस्लामिक मंत्रालय ने इस साल रमज़ान के पवित्र महीने को मनाने के लिए कई कड़े नियमों और प्रतिबंधों की घोषणा की है। इन दिशा निर्देशों में लाउड स्पीकर के उपयोग पर भी प्रतिबंध है। सोशल मीडिया पर लगातार इसको लेकर प्रतिक्रियाएं देखने को मिल रही हैं। सऊदी सरकार की इस घोषणा की पूरी दुनिया में मुस्लिम निंदा कर रहे हैं और इसे इस्लाम के प्रभाव को कम करने वाला बता रहे हैं। इस्लाम के जानकार कहते हैं वास्तव में ये परिवर्तन एक नई सऊदी पहचान की ओर उठाए गए एक कदम का प्रतिनिधित्व करते हैं, लेकिन इस बदलाव की अहमियत को इस्लाम प्राथमिकता नहीं देता है और ये भी हमें समझना होगा। वहीं साथियों बता दें कि मस्जिदों में सूर्यास्त के बाद इफ्तार पर रोक लगा दी गई है। लंबी अवधि वाली इबादतों पर रखी जाएगी नज़र। मस्जिदों में बच्चों को नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं होगी और इबादत करने वाले को अपना पहचान पत्र साथ में लाना होगा। वहीं साथियों बता दें कि मक्का और मदीना में मुख्य मस्जिदों के अलावा नमाज का जो प्रसारण है वो नहीं किया जा सकता है। हर अपडेट चैनल पर मिलती रहेगी। चैनल अभी ही सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। और क्या दोस्तों ये फैसला सही है सरकार का, कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं।